स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 14 अगस्त 2023 है, दिन है सोमवार, सप्ताह का पहला दिन, सावन मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि सुबह 10 बजे तक, उसके बाद चतुर्थी तिथि का आगमन हो जाएगा। तो आज 14 अगस्त का दिन सिंह राशि और मीन राशि वालों के लिए कैसा व्यतीत होगा, करेंगे इस पे चर्चा। सबसे पहले बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों के लिए दिन आज ज़्यादा फेवरेबल नहीं है। वर्क प्लेस पे कोई ना कोई परेशानी चलती रहेगी, पूरा दिन तनावपूर्ण रहने वाला है। दिन दो हिस्सों में बटा हुआ है। एक दिन है ग्यारह बज के सात मिनट तक, जो दिन का पूर्वार्ध है ये थोड़ा सा सही है। इस पूर्वार्ध के अंदर चंद्रमा गुरु के नक्षत्र में चलेंगे। गुरु आपके लव एंड रिलेशनशिप, संतान और प्रेम और शिक्षा के मालिक हैं। तो ग्यारह बज के सात मिनट तक इन क्षेत्रों में आपको सफलता मिलेगी। संतान की उन्नति हो सकती है, संतान बाहर जा सकती है, साथ ही साथ संतान से आपको प्रसन्नता होगी, संतान को रोजगार भी मिल सकता है। लव एंड रिलेशनशिप के लिए भी थोड़ा सा ठीक है ये दिन, परंतु ग्यारह बज के सात मिनट के बाद आपका परेशानियां शुरू हो जाएगी। परेशानियां कोई ना कोई चलती रहेगी। आपको पूरे दिन सचेत रहना है, क्योंकि खर्चे की अधिकता सुबह से ही लगी रहेगी। क्योंकि चंद्रमा जब भी बारहवें घर में आता है तो आज पूरे दिन बारहवें घर में है, तो सुबह से ही आपके खर्चे बड़े चढ़े रहेंगे। बड़ा खर्च हो सकता है। किसी भी तरह के कागजात पे अगर आप साइन कर रहे हैं तो बहुत ही सावधानी से आप कार्य करें। आज किसी भी मामले में जल्दबाजी न करें, जल्दबाजी से आपको परेशानी होगी। मानसिक तनाव रहने के कारण आप थोड़े से परेशान आज रह सकते हैं। सिर दर्द भी आपको रह सकता है। हालांकि ग्यारह बज के सात मिनट के बाद जीवन साथी घर से बाहर किसी कार्य से जा सकता है, परंतु फिर भी जीवन साथी के साथ आपके तनावपूर्ण संबंध चलते रहेंगे। पार्टनरशिप में व्यापार है तो ग्यारह बजे के बाद उसमें भी नुकसान या उसमें भी परेशानी होती हुई दिख रही है। पूरे दिन आपको क्रोध करने से बचना चाहिए और वाहन से संबंधित परेशानी का योग चल रहा है जो आगे भी चलेगा, तो वाहन को बहुत ही सावधानी के साथ चलाएं, किसी भी तरह के रिस्क न लें, अधिक गति में भी वाहन न चलाएं, वरना एक्सीडेंट का खतरा आपके हो सकता है। जो लोग व्यापारी हैं वो लेन देन में सावधानी से चलें, किसी भी तरह से जल्दबाजी में या लेन देन में उधार धन देने से बचें। आज उच्च अधिकारी आपसे नाराज़ हो सकता है, वर्क प्लेस पे परेशानी भरा माहौल है, इस कारण से आज आपका दिन थोड़ा सा मानसिक रूप से परेशान करने वाला रहेगा। तो दो चीज़ों का ध्यान रखना है आपको, एक तो खर्च पे नियंत्रण रखें, दूसरा यात्रा को जितना हो सके टाल के चलें। विद्यार्थियों के लिए भी आज थोड़ा सा मन में भटकाव की स्थिति रहेगी और वो अपनी शिक्षा पे कंसंट्रेट करने में उनको प्रॉब्लम रहेगी। प्रेमी जीवन में रहने वाले लोगों के लिए दिन ग्यारह बजे के बाद नकारात्मक है। ग्यारह बजे तक भी दिन इतना ज़्यादा फेवरेबल नहीं है, परंतु फिर भी ग्यारह बजे तक थोड़ा सा संभला हुआ दिन है। जीवन साथी का सम्मान करना ही आज आपको दाम्पत्य जीवन में परेशानियों से मुक्ति दिला सकता है। तो इस चीज़ को पूरे दिन ध्यान रखें आप, जीवन साथी का सम्मान करें, क्रोध से बचें। क्या उपाय करेंगे दिन आपका? ये जो बारहवां चंद्रमा जब भी आता है सिंह राशि वालों के खर्चे बहुत करवाता है। तो इस खर्चे से बचने के लिए एक ही उपाय है सबसे बढ़िया कि आज आप अपने घर के रसोई के दैनिक जीवन के सामान खरीद के लिए आएँ, ताकि आपके खर्च होने के पैसे का जो योग है वो पूरा हो जाए। किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट अगर आप करने जा रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट से भी आज आपको बच के चलना चाहिए, क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट आपको हानि देके ही जाएगा, लाभ न, लाभ देके नहीं जाएगा। भगवान शिव की पूजा आप आज अवश्य ही करें। भगवान शिव के ऊपर शहद अवश्य अर्पित करें, कुछ भी मीठा अवश्य अर्पित करें। हो सके तो गन्ने का रस या गुड़ और पानी, इस टाइप से मीठा अर्पित करने से धन संबंधी प्रॉब्लम भी दूर होएगी और स्वास्थ्य की परेशानी भी दूर होएगी। चैनल पे अगर पहली बार आए तो कमेंट में ओम नमः शिवाय, जय श्री राम अवश्य लिखिए और अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कीजिए। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि गुरु प्रधान राशि है और चंद्रमा आज गुरु के नक्षत्र में ही चल रहे हैं। सुबह सुबह ग्यारह बज के सात मिनट तक गुरु के नक्षत्र में चल रहे हैं। तो आज आपका दिन दो हिस्सों में बटा हुआ है। ग्यारह बजे तक अलग दिन चलेगा, ग्यारह बजे के बाद अलग दिन चलेगा। आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है। ये स्टार्ट होएगा दस बजे से के सात मिनट से, दस सात से स्टार्ट होके अगले दिन साढ़े पाँच बजे के आसपास तक चलेगा। तो इस समय आप कोई भी नया कार्य शुभ शुरू कर सकते हैं, शुभ कार्य कर सकते हैं। दिन आपका ठीक है और पूर्वार्ध आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, यानी कि ग्यारह बजे तक का दिन आपका थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। ग्यारह बजे के बाद आपको थोड़ा सा समय की अनुकूलता कम प्राप्त होगी। आज कोई भी अगर आप यात्रा करते हैं, कोई बड़ी डील साइन करते हैं तो राहु काल का ध्यान रखें। आज का राहु काल नौ बजे सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक है, सोमवार को यही रहता है। तो आज आप लोग धार्मिक रहेंगे ग्यारह बजे तक, क्योंकि चंद्रमा जो आपके चल रहे हैं, कर्क राशि में चंद्रमा चल रहे हैं, तो आपके जो चंद्रमा चल रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि आज आपको किसी भी कागजात पे अगर आप साइन करेंगे तो बहुत ही सोच समझ के करना है, वहाँ बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है। ग्यारह बजे के सात मिनट के बाद आपको विशेष सावधानी रखनी है। किसी भी कागज़ पे साइन करने से पूर्व उसको चेक करिए, दो बार चेक करिए, तीन बार चेक करिए, हो सके तो किसी अन्य से चेक कराइए, वरना आप किसी परेशानी में आज फंस सकते हैं। किसी भी तरह का लेन देन कर रहे हैं, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई कार्य कर रहे हैं, तो आज आप बहुत ही सोच के सावधानी से करें।
क्योंकि अगर आपने सोच समझ के कार्य नहीं किया तो आप किसी धोखे का शिकार आज हो सकते हैं। हालांकि जो लोग व्यापारी हैं उनके लिए आज का दिन सही है, व्यापारियों को धन लाभ मिल रहा है, साथ ही साथ उनका संपर्क क्षेत्र भी आज बढ़ रहा है। परंतु आज जो भी नुकसान आपको होएगा वो आपकी जल्दबाजी और अविवेकपूर्ण निर्णय से ही होएगा, वहाँ आपको सावधानी रखना है। जीवन साथी के साथ आपके ट्यूनिंग अभी आज सही चलेगी, वहाँ पे कोई परेशानी है नहीं। हालांकि जो लोग प्रेमी हैं, लव एंड रिलेशनशिप में रह रहे हैं, उनके लिए मतभेद की स्थिति निर्मित हो रही है। उनको वहाँ अपने स्थिति को संभाल के चलना है, किसी भी तरह से अपने वाणी पे संयम नहीं खोना है, वरना वहाँ पे परेशानी ज़्यादा आ सकती है। दिन को ज़्यादा अनुकूल बनाने के लिए बस आपको यही करना है कि कोई भी कार्य कर रहे हैं तो उसकी प्लानिंग पहले बनाएं और उस प्लानिंग को चेक करके कार्य करें। व्यापारी और नौकरी पेशा दोनों ही प्लानिंग बना करके कार्य करें तो आपके लिए ठीक रहेगा। धन लाभ की स्थिति भी बनी हुई है थोड़ी बहुत, हालांकि आपको मन वांछित धन की स्थिति प्राप्ति होने में अभी आगे भी कठिनाई आएगी, क्योंकि आपके शनि की जो स्थिति बनी हुई है वो आपके लिए थोड़ी सी नकारात्मक चल रही है। आज दही से भगवान शिव का अभिषेक करें। भगवान शिव का दही से अगर आप अभिषेक करते हैं तो आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम मिलेगा। साथ ही साथ आज गाय को चीनी या पतासा या गुड़ रख के उसको गाय को आप खिलाएंगे, उससे भी आपके जीवन में सकारात्मकता आएगी। लाल रंग का आप, आप चुनाव कीजिए अपने वस्त्रों के अंदर और दो का अंक आपके लिए शुभ है। तो मीन राशि वालों के लिए इस तरह से दिन दो भागों में बटा हुआ है। ग्यारह बजे तक ठीक है, ग्यारह बजे के बाद कम अनुकूलता लिए हुए है। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए अगर अच्छा लगे तो। बाकी आपके जीवन में आयु आरोग्य ऐश्वर्य बढ़ता रहे। कमेंट में जय श्री राम अवश्य लिखें। धन्यवाद।